प्रिय छात्रों, NCERT गणित कक्षा 10वीं में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 8.1 के प्रश्न क्रमांक 6 को सॉल्व करेंगे, जिसके अनुसार यदि कोण ए और कोण बी न्यून कोण हैं, जहां cos A बराबर है cos B, तो दिखाइए कि कोण ए बराबर कोण बी। यहाँ हम एक समकोण त्रिभुज ACB लेकर चल रहे हैं, जहाँ पे कोण ए और कोण बी दोनों न्यून कोण हैं और हमें ज्ञात है cos A बराबर cos B। तो चूंकि हम जानते हैं कि cos theta बराबर, हमने जैसा कि पढ़ा था, आधार बटे कर्ण होता है, इसके आधार पे हम यहाँ से cos A का मान ज्ञात करेंगे। तो cos A अर्थात यहाँ पे थीटा कोण के स्थान पर हम A कोण लेकर चल रहे हैं, तो आधार बटे कर्ण, इस स्थिति में हमारा आधार AC होगा और कर्ण AB होगा, तो इसे हम लिखेंगे AC बटे AB। इसी प्रकार से cos B, जब ये कोण लेकर चलेंगे B, उस समय आधार BC कहलाएगा और कर्ण AB ही रहेगा, तो यहाँ पर हम आधार लिखेंगे BC बटे AB। अब देखिए यहाँ से AB से यदि AB cancel हो जाता है तो इसका मतलब ये हुआ कि AC और BC आपस में बराबर होंगे। इस AB को यदि कैंसिल कर दें तब इस स्थिति में यहाँ पर हमें ज्ञात होता है AC और BC आपस में बराबर है, और यहाँ से AC के सामने आप देख रहे हैं कि कोण B स्थित है और BC के सामने कोण A स्थित है। अतः हम इस भुजा के स्थान पर ऐसा लिख सकते हैं कि AC कोण B और यहाँ पे जो BC भुजा है उसके सामने स्थित कोण A है, तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि कोण A और कोण B आपस में बराबर हैं, क्योंकि बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो इस प्रकार से ये सिद्ध हो जाता है कि कोण A बराबर है कोण B के।